आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ So the question is Which one of the following shows maximum genetic diversity in India? तो इस question में हमने ये बताना है कि सबसे ज़ादा जो है genetic diversity इंडिया में किसकी पाई जाती है और यहां आप देखिए कि ये question जो है repeatedly पूछा गया है CBSC PMT में in 2011 और AIMS में 2012 में तो दूसरी तरह से किस तरह से इस question को पूछा जा सकता है Which one has the largest species variety in India ठीक है सबसे ज़ादा सेम ही चीज है कि सबसे ज़ादा जो है species variety इंडिया में किसकी पाई जाती है तो options देख लेते हैं option हमारे पास है first mango तो mango की जो है इंडिया में approximately thousand spaces जो है वो पाई जाती है अब groundnut की बात करें तो जो groundnut है उसकी जो है बहुत ही कम approximately four species जो है वो इंडिया में available है ठीक है अब देखते हैं हमारा third option that is rice तो rice की जो है approximately 50,000 species में genetic diversity देखी जाती है genetic diversity का यहां से मतलब है कि जो एक particular like example हम rice का ही ले लेते हैं यहां पे तो rice की जो species है 50,000 species है इनके जो genes है उसमें क्या होंगे changes होंगे ठीक है have different flavor or different smell वो सब कुछ किसकी बज़र से होगा उसके जो genetic behavior है उसमें changes होने की बज़र से अब देखते हैं हमारा last option that is maize तो maize की जो है approximately 10,000 species जो है वो present होती है इंडिया में नहीं बलकि in the माक्सी को तो यह भी यहां पे बहुत कम पाया जाता है तो अगर यहां से आप गर हमने एक conclusion निकालना हो तो जो हमारा option C है rice उसकी जो है सबसे जादा species जो हैं इंडिया में पाई गई है तो यहां पे हमारा option C जो है that is the correct answer Classics to 12 से लेके नीट IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड के डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8400400 पर